सभी प्रकार के कपड़ों की कटिंग और स्टिचिंग सीखने के लिए ts tailor point को subscribe करें दोस्तों, और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दे ताकि आने वाले सभी video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। नमस्कार दोस्तों, ts tailor point में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम इस video में आप लोगों को डबल प्लेट वाली पैंट की कटिंग किस तरह की जाती है वो दिखाएंगे। सबसे पहले पैंट का एक बार मेजरमेंट चेक कर लेते हैं। आज का हमारा पैंट का मेजरमेंट है दोस्तों, लंबाई है साढ़े उनचालीस इंच, लटक है साढ़े पच्चीस इंच, सीट है सैंतीस इंच, जांघ है छब्बीस इंच, मोरी उन्नीस इंच, कमर साढ़े इकतीस इंच और घुटना है बीस इंच। इसी मेजरमेंट के हिसाब से आज हम पैंट की कटिंग करेंगे। सबसे पहले दोस्तों कपड़े को ऐसे फोल्ड करके, डबल फोल्ड करके इसे बिछा लेना है, उल्टा करके ही बिछाना है इसको। उसके बाद इधर रेशेदार कपड़े को हटा लेना है इस तरह से। आज का हमारा पैंट का लंबाई है साढ़े उनचालीस इंच। इसमें हाफ इंच माइनस करके हम यहाँ पर लंबाई के लिए मार्किंग लगाएंगे। यहाँ पर भी उनचालीस इंच पे मार्किंग लगा लेंगे। और फोल्ड कर तुरपाई के लिए फोल्ड करने के लिए यहाँ पर ढाई इंच, यहाँ पर भी ढाई इंच। अब आ जाते हैं दोस्तों हमारा हाई। हमारा हाई है साढ़े पच्चीस इंच। साढ़े पच्चीस इंच को हाफ करेंगे तो आएगा पौने तेरह इंच। पौने तेरह इंच में तीन इंच माइनस करेंगे तो हमारा आएगा पौने दस इंच। पौने दस पे यहाँ पर मार्क लगा लेंगे। यहाँ पर भी पौने दस पे मार्क लगा लेंगे। अब इसके बाद हम घुटने का निशान लगाएंगे दोस्तों। हमारा लंबाई है साढ़े उनचालीस इंच। साढ़े उनचालीस को हाफ करेंगे तो हमारा आएगा पौने बीस इंच। और पौने बीस इंच में डेढ़ इंच और प्लस करेंगे तो हमारा आएगा सवा इक्कीस इंच। तो हम इधर एक इंच कम करते हुए कमर पट्टी के लिए एक इंच कम करते हुए यहाँ पर इक्कीस इंच पे मार्क लगा लेंगे। यहाँ पर भी वैसे ही एक मार्क लगाएंगे इक्कीस इंच पे। अब इन तीनों निशान को सीधा कर लेंगे। दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किए हैं या नए हैं तो प्लीज़ subscribe कर दे और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दे ताकि आने वाले सभी video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ये देखिए हमने तीनों मार्क को सीधा कर लिया है। अब इसके बाद हम थाई का मार्क लगाएंगे। हमारा थाई है छब्बीस इंच। छब्बीस को हाफ करेंगे तो हमारा आएगा तेरह इंच। तो यहाँ पर यहाँ से तेरह इंच पे मार्क कर लेंगे। ये देखिए यहाँ से तेरह इंच और पौने दो इंच फ्लाई के लिए मार्क करेंगे। ये देखिए पौने दो इंच। यहाँ पर भी वैसे करेंगे दोस्तों।
ये तेरह इंच पे मार्क करेंगे और पौने दो इंच पे भी मार्क कर लेंगे। अब यहाँ पे सेंटर के लिए हम तेरह का हाफ होगा साढ़े छः इंच यहाँ पर मार्क कर लेंगे। यहाँ पर भी सेंटर के लिए मार्क कर लेंगे। देखिए दोस्तों मैं इसको डबल करता हूँ तो यहाँ पर आएगा दोस्तों। ये देखिए सेंटर के लिए, ये देखिए यहाँ पर भी साढ़े छः इंच आ रहा है और यहाँ पर भी साढ़े छः इंच। तो यहाँ पर भी हम साढ़े छः इंच पे मार्क कर लेंगे सेंटर के लिए और एक यहाँ पर भी मार्क करेंगे बॉटम पे साढ़े छः इंच पे। ये हमारा सेंटर के लिए है दोस्तों। अब इसको सीधा कर लेंगे। अब इसको भी सीधा कर लेंगे दोस्तों। ये देखिए इस तरह से। और यहाँ से यहाँ पौने दो इंच पे एक मार्क लगाना है यहाँ पर, और यहाँ पर हाफ इंच डाउन करना है दोस्तों। ये देखिए इस तरह से। और इसको गोल शेप दे देना है। अब आ जाते हैं दोस्तों मोरी पे। हमारा मोरी है उन्नीस इंच, उन्नीस को हाफ करेंगे, इस तरह से हाफ करेंगे। ये देखिए मोरी को हाफ करेंगे तो हमारा आएगा साढ़े नौ इंच। यहाँ पे आ रहा है दोस्तों साढ़े नौ। अब साढ़े नौ को हाफ करेंगे तो हमारा आएगा पौने पाँच इंच। तो सेंटर से पौने पाँच इंच इधर और साढ़े नौ पे यहाँ पे मार्क कर लेंगे। ये हमारा मोरी के लिए हो गया। अब आ जाते हैं दोस्तों हमारा घुटने पे। हमारा घुटना है बीस इंच, तो इसका हाफ करेंगे तो हमारा आएगा दस इंच। तो हम दस को हाफ करेंगे तो हमारा आएगा पाँच इंच। ये देखिए इधर पाँच इंच और यहाँ पे दस इंच पे मार्क कर लेंगे। एक तरह से और मापते हैं दोस्तों घुटने को। यहाँ से ऐसे मोरी से जहाँ पर हम मोरी का मार्क लगाए वहाँ से ऐसे इंची टेप को रख लेंगे और यहाँ से थाई के पास से ऐसे रखेंगे। ये देखिए दोस्तों, और यहाँ पे ये अंदर की साइड, इसको हमको अंदर के साइड ही रखना है, इसको भी अंदर के साइड और इसको मार्क को अंदर के साइड ही लगाना है दोस्तों। तो ये हमारा सेम बैठ रहा है दोस्तों, ये देखिए इस तरह से। और यहाँ पे ऐसे ही करेंगे दोस्तों, यहाँ से इंची टेप को ऐसे रखेंगे, इसको भी यहाँ से अंदर से रखेंगे और अंदर तरफ ही यहाँ पर मार्क लगाएंगे। ये देखिए तो हमारा सेम आ रहा है दोस्तों। ये देखिए हमारा दस दूनी बीस आएगा दोस्तों। ये देखिए दस दूनी बीस आ रहा है। तो हमारा घुटना हम पहले से माप ले लिए थे इसका, इसलिए हम यहाँ पर दस इंच पे लगाए। हमारा घुटना बीस इंच है, बीस का हाफ किए तो दस आया। चलिए दोस्तों अब इसको सीधा कर लेंगे। यहाँ मोरी से घुटने तक पहले सीधा स्केल से सीधा करेंगे। ये देखिए इस तरह से सीधा करेंगे, इसको भी सीधा कर लेंगे।
इस तरह से ये सीधा हो गया हमारा। और यहाँ पर थोड़ा सा तिरछा करेंगे, यहाँ पर भी तिरछा करेंगे थोड़ा सा, ताकि हम फोल्ड करें तो हमारा पैंट अच्छे से आ सके। अब यहाँ से घुटने से थाई के पास हम राउंड स्केल से इसको मार्क करेंगे। ये देखिए हमारा अच्छे से यहाँ पर बैठना चाहिए। इस तरह से मार्क करेंगे। यहाँ पर भी हमने इसको सीधा कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पर हम कमर का मार्क करेंगे। हमारा कमर है साढ़े इकतीस इंच, साढ़े इकतीस को हाफ करेंगे। ये देखिए दोस्तों इस तरह हाफ करेंगे। यहाँ पे ये हमारा कमर है साढ़े इकतीस इंच, इसको हमने हाफ किया तो हमारा आया पौने सोलह इंच। ये देखिए पौने सोलह। अब पौने सोलह को हाफ किए तो यहाँ पर आएगा हमारा पौने आठ इंच एक पॉइंट। देखिए पौने आठ इंच एक पॉइंट। तो हम इसको तीन पॉइंट यहाँ से कम कर लेते हैं और सामने पल्ला के लिए मार्क करेंगे। तो हम यहाँ पर साढ़े सात इंच पे मार्क करेंगे। देखिए दोस्तों साढ़े सात इंच प्लस एक इंच दबाव के लिए, साढ़े सात प्लस एक इंच दबाव के लिए। अब यहाँ पर दोस्तों हमारा प्लेट के लिए बचेगा ढाई इंच। हम ढाई इंच पे लगाएंगे प्लेट। ये देखिए ढाई इंच पे। अब देखिए दोस्तों हमारा प्लेट ढाई इंच बच रहा है, तो हम ढाई का हाफ करेंगे तो हमारा आएगा सवा इंच। तो हम दो प्लेट सवा सवा इंच का लगाएंगे। तो दोस्तों हम यहाँ पर सवा इंच का एक मार्क कर लेंगे। उसके बाद सवा इंच का यहाँ पर गैप देंगे। उसके बाद फिर सवा इंच का मार्क करेंगे। देखिए दोस्तों यहीं पर आ रहा है। अब हम इसको सीधा कर लेते हैं दोस्तों। प्लेट के लिए मार्क लगाए हैं उसको यहाँ से ऐसे सीधा करना है। और ये हमारा गैप हो गया सवा इंच का, और इसको सीधा कर लेंगे ये यहाँ से ऐसे, और इसको भी यहाँ फिर सवा इंच है तो हमारा सवा सवा ढाई हो गया। हमने प्लेट के लिए ढाई इंच लिया था। ये देखिए दोस्तों अब यहाँ से हम हाफ इंच डाउन किए थे, उसको हमको सीधा कर लेना है दोस्तों। ये यहाँ से सीधा कर लेना है। उसके बाद दोस्तों हमने यहाँ से यहाँ पर हमने जो मार्क लगाया है वो उसको भी सीधा कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों इस तरह से राउंड करके सीधा कर लेना है इसको। चलिए दोस्तों इसकी कटिंग कर लेते हैं फ्रंट पार्ट को।
अब हम दोस्तों यहाँ पे सेंटर पे एक कट लगा लेंगे और यहाँ पे भी हम जो प्लेट के लिए मार्क किए हैं वहाँ भी भी कट लगा लेंगे ताकि हमको स्टिचिंग के समय कोई भी परेशानी ना हो। यहाँ पर भी कट लगा लेंगे। और दोस्तों हमने यहाँ पर फ्लाई के पास यहाँ पे पौने दो इंच पे मार्क लगाया, वहाँ भी कट कर लेना है। चलिए दोस्तों हम अब बैक पार्ट का कटिंग करेंगे। इसको सबसे पहले उल्टा कर लेना है। ये देखिए इस तरह से उल्टा कर लेना है दोस्तों। अब इसमें दोस्तों हम फ्रंट पार्ट को यहाँ पर ऊपर में रखेंगे ताकि हम मार्किंग कर सकें। अब हम इसका सेंटर देख लेते हैं दोस्तों। ये नौ इंच है हमारा यहाँ पर, तो यहाँ पर भी नौ इंच आना चाहिए। ये देखिए यहाँ पर भी नौ इंच है और यहाँ पर भी नौ इंच आना चाहिए, यहाँ पर भी हमारा नौ इंच है। तो ये हमारा फिक्स हो गया है दोस्तों, हमारा नौ इंच पे लग गया है, सेट हो गया है। अब दोस्तों उसके बाद सबसे पहले इसको यहाँ से ऐसे सीधा कर लेना है, आगे बढ़ा लेना है इसको, और यहाँ हाफ इंच पे और डाउन करते हुए एक मार्क और कर लेना है। यहाँ पर घुटने पे हमको एक मार्क और कर लेना है और यहाँ मोरी पर भी एक मार्क और कर लेना है इस तरह से। अब दोस्तों हम यहाँ से यहाँ ढाई इंच का मार्क करेंगे, यहाँ पे ढाई इंच का मार्क करेंगे, यहाँ पर सवा दो इंच का करेंगे और यहाँ पर डेढ़ इंच का करेंगे। अब दोस्तों इसको सीधा कर लेना है। मोरी से घुटने तक हमको सीधी स्केल से सीधा करना है इसको। ये देखिए इस तरह से सीधा कर लेना है। अब घुटने से थाई के पास हमको राउंड स्केल से इसको सीधा करना है।
ये इस तरह से सीधा कर लेना है इसको। ये देखिए हमने सीधा कर लिया है राउंड स्केल से। अब दोस्तों हमने यहाँ पर लगभग हाफ इंच यहाँ पर आगे करना होता है दोस्तों, लेकिन हमारा यहाँ पर कपड़ा कम है इसलिए हम इसको जितना है उतना ही रख रहे हैं। अब इसके बाद दोस्तों हमने यहाँ पर हाफ इंच डाउन किया था, वहाँ पर हमको लगभग सवा इंच ऊपर की तरफ मार्क कर लेना है और इसको सीधी स्केल से यहाँ पर, यहाँ से यहाँ तक इसको सीधा कर लेना है। इस तरह से सीधा कर लेना है दोस्तों। अब दोस्तों हम यहाँ पर कमर का मार्क करेंगे। हम यहाँ आधा इंच यहाँ पर हम दबाव के लिए ले लेंगे पहले तो, और हमारा कमर है साढ़े इकतीस इंच, तो हमने यहाँ पर साढ़े इकतीस का हाफ किए थे तो हमारा आया था आठ पौने आठ इंच और एक पॉइंट। तो हमने यहाँ पर तीन पॉइंट कम करते हुए साढ़े सात इंच पे रखा था फ्रंट पार्ट को। तो हम यहाँ पर पीछे की साइड तीन पॉइंट एक्स्ट्रा रखेंगे दोस्तों, तो हमारा तीन पॉइंट एक्स्ट्रा रखेंगे तो एक दो तीन, तो यहाँ पर हमारा सवा आठ इंच आएगा दोस्तों। ये देखिए बैक पार्ट सवा आठ इंच का रखेंगे कमर को और उसमें एक इंच डॉट के लिए तो हमारा हो जाएगा सवा नौ इंच। और यहाँ पर दोस्तों हम आधा इंच पहले दबाव के लिए यहाँ पर मार्क कर लेंगे, उसके बाद ही हम यहाँ पर सवा आठ इंच प्लस एक इंच डॉट के लिए यहाँ पर सवा नौ पे मार्क करेंगे और यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा और रखेंगे। अब आ जाते हैं दोस्तों हम यहाँ पर हिप का मार्क करेंगे। हिप हम यहाँ पर साढ़े तीन इंच ऊपर एक मार्क कर लेंगे, यहाँ पर भी साढ़े तीन इंच पे, और यहाँ पर हमारा जितना है पहले उसको मार्क कर लेना है और इसको ये देखिए दोस्तों इसको ऐसे उठा लेना है फ्रंट पार्ट को, और यहाँ पर सबसे पहले दबने के लिए हाफ इंच यहाँ पर मार्क कर लेना है। हमारा हिप है दोस्तों सैंतीस इंच, तो हम इसमें दो इंच का लूजिंग देंगे तो हमारा हो जाएगा उनचालीस इंच, और उनचालीस को यहाँ पर हाफ करेंगे तो हमारा आ जाएगा साढ़े उन्नीस इंच, और साढ़े उन्नीस को हाफ करेंगे तो हमारा आ जाएगा पौने दस इंच। तो हम यहाँ पर पौने दस पे मार्क लगा लेंगे दोस्तों। हम यहाँ आधा इंच जो दबाव के लिए छोड़े हैं वहाँ पे ही हमको यहाँ पर मार्क लगाना है। ये देखिए पौने दस इंच, पौने दस इंच को यहाँ पर रखना है और यहाँ पर मार्क लगा लेना है। अब इसको यहाँ से कमर के लिए मार्क लगाए हैं वहाँ पर सीधा कर लेना है दोस्तों।
ये इस तरह से सीधा कर लेना है दोस्तों। और इस लाइन को हमको यहाँ पर ला के मिला लेना है। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से मिला लेना है। अब इसको राउंड शेप दे देना है दोस्तों। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमको डेढ़ इंच पे एक और मार्क लगाना है और यहाँ पर हम जो दो इंच एक्स्ट्रा यहाँ पर छोड़े हैं वहाँ पर जाके इसको मिला लेना है। ये देखिए इस तरह से। अब इसको हमको राउंड शेप दे देना है दोस्तों। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से देना है और यहाँ से इसको, यहाँ से इसको इस तरह से राउंड शेप दे देना है दोस्तों। इस तरह से देना है। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसको सीधा रख लेंगे दोस्तों फ्रंट पार्ट को। ये हमारा बैक पार्ट का मार्किंग हो गया दोस्तों। अब हम इसको कटिंग कर लेंगे दोस्तों। यहाँ से ही कटिंग करना है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों हमारा बैक पार्ट अभी कटिंग हो गया। अगर इस तरह से आप कटिंग करेंगे दोस्तों पैंट का, डबल प्लेट वाली पैंट का कटिंग करेंगे तो आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो इसी तरह से आप लोग भी कटिंग कीजिए दोस्तों।